Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Bharat की नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित क्वेश्चंस इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है, तिलैया, कोनार, मैथान एवं पंचेत बांध किस नदी घाटी परियोजना पर निर्मित है? तो ये दामोदर नदी घाटी परियोजना पर निर्मित है। तिलैया, कोनार, मैथान और पंचेत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखना है। तिलैया, कोनार, मैथान और पंचेत बांध दामोदर नदी पर स्थित हैं ये। अगला है नाथपा झाकरी परियोजना। ये क्वेश्चन पूछा गया है काफ़ी बार। नाथपा झाकरी परियोजना ये सतलज नदी पर निर्मित है, नाथपा झाकरी परियोजना। ठीक है, ये पूछी गई है एग्जाम में। सतलज नदी पर है नाथपा झाकरी परियोजना। किशनगंगा परियोजना झेलम नदी पर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट तो पहली बात तो यही याद रखनी है, किशनगंगा परियोजना किस नदी पर है? झेलम नदी पर। और ये है कहाँ पर? ये जम्मू एंड कश्मीर में है, जे एंड के में है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। तो किशनगंगा परियोजना झेलम नदी पर है और जम्मू कश्मीर में ये स्थित है। उकाई परियोजना का संबंध किस राज्य से है? उकाई परियोजना गुजरात राज्य से संबंधित है। विश्व जल दिवस, विश्व जल दिवस काफी बार पूछा गया है एग्जाम में। विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, विश्व जल दिवस। अब आपको कमेंट करके बताना है कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, आप कमेंट करके बताओ एग्जाम में। केन बेतवा लिंक परियोजना का शुभारंभ प्रायद्वीपीय नदी विकास परियोजना के अंतर्गत कब किया गया? तो केन बेतवा लिंक परियोजना ये 25 अगस्त 2005 को इसका शुभारंभ किया गया। किस राज्य से संबंधित है ये आप कमेंट करके बताओ। केन बेतवा लिंक किस राज्य से संबंधित है? इसका जो शुभारंभ है वो 25 अगस्त 2005 को किया गया था। नर्मदा माइक्रो उद्वहन सिंचाई परियोजना का भूमि पूजन कब किया गया? तो नर्मदा माइक्रो जो सिंचाई परियोजना है उसका भूमि पूजन 26 सितंबर 2020 को किया गया था। कमेंट करके बताना है कि राजस्थान में भी नर्मदा नहर है, वो किन जिलों को सिंचाई करती है? राजस्थान में नर्मदा नहर किन जिलों को सिंचाई करती है, किन जिलों को पानी पहुंचाती है? कमेंट करके बताओ। सेतरुजी और भादर बांध किस राज्य में अवस्थित है? तो सेतरुजी और भादर बांध गुजरात राज्य में है। भारत की पवित्र नदी कौन सी है? गंगा। गंगा को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि गंगा और ब्रह्मपुत्र इन दोनों के नाम पूछ लिए जाते हैं कि इन्हें बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है। तो गंगा को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। गंगा को पद्मा के नाम से बांग्लादेश में जाना जाता है। इसके अलावा अगर आपसे पूछ ले गंगा व ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है, तो इसको मेघना कहते हैं। गंगा और ब्रह्मपुत्र इन दोनों की जब संयुक्त जलधारा होती है उसको मेघना बोला जाता है। और गंगा को अगर पूछे बांग्लादेश में तो गंगा को पद्मा के नाम से बांग्लादेश में जाना जाता है। इसके अलावा एक क्वेश्चन आता है ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है।
भारत की कौन सी नदी सुंदरबन डेल्टा बनाती है? तो दो नदियाँ हैं भारत की, एक तो गंगा और ब्रह्मपुत्र, ये दोनों ही सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? तो ये अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश से होकर सांगपो नदी भारत में प्रवेश करती है। सांगपो नदी अरुणाचल प्रदेश में होकर भारत में प्रवेश करती है। तवा किसकी सहायक नदी है? तो तवा नर्मदा नदी की सहायक नदी है। बिहार का शोक किसे कहते हैं? ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में आया हुआ है। बिहार का शोक बोला जाता है कोसी नदी को, कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आते हैं शोक वाले, आपसे पूछ सकता है कि पश्चिमी बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं, बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं, चीन का शोक किस नदी को कहते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? तो यह है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है। भ्रंश द्रोणी का मतलब है दो पहाड़ियों के बीच में से होकर ये बहती है, दर्रे में से होकर, ठीक है, सतपुड़ा और विंध्याचल के बीच में से होकर। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस नदी को राष्ट्रीय दर्जा देने की घोषणा की है? तो गंगा नदी को केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय दर्जा देने की घोषणा की है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपसे इंडिया जीके में पूछेगा तो गंगा तो आपको सभी को पता होगा, लेकिन प्रायद्वीपीय भारत यानी कि जो तीनों तरफ समुद्र से घिरा हुआ है उसको प्रायद्वीप बोलते हैं, जो हमारा साउथर्न पार्ट है इंडिया का। तो साउथ की सबसे बड़ी नदी है गोदावरी नदी। भारत में प्रवाहित भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा नदी। इसकी लंबाई है 2525 मीटर या फिर कई जगह 2510 मीटर भी है इसकी लंबाई, ठीक है। तो 2500 मीटर की लंबाई है लगभग इसकी गंगा नदी की, सबसे लंबी नदी है भारत की। कावेरी नदी कहाँ गिरती है? कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है और अरब सागर में गिरती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कंफ्यूज नहीं होना है। जो नर्मदा नदी है वो कहाँ गिरती है? गुजरात से बहते हुए खंबात की खाड़ी में गिरती है, यानी कि अरब सागर में गिरती है और अरब सागर पश्चिम दिशा में है, तो ये नदी पश्चिम दिशा में बहती है नर्मदा नदी। कौन सी दो नदियों की लंबाई लगभग समान है? सिंधु नदी, इसकी लंबाई है 2880 मीटर किलोमीटर, ठीक है, और जो ब्रह्मपुत्र नदी है उसकी लंबाई है 2900 किलोमीटर। ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई है 2900 किलोमीटर। दोनों लगभग समान लंबाई की हैं, 2880 किलोमीटर और ब्रह्मपुत्र 2900 किलोमीटर। कावेरी जल विवाद किन राज्यों के बीच है? तो कावेरी जल विवाद कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। ये बहुत फेमस भी है कावेरी जल विवाद, तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में है कावेरी जल विवाद। किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो गोदावरी नदी। जब ऊपर हम पढ़ रहे थे तो हमने डिस्कस किया था कि गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, तो गोदावरी को ही वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो अभी मैंने जब कोसी नदी के बारे में पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि ये बिहार का शोक है। और बिहार का शोक क्यों है? क्योंकि ये अपना मार्ग बदलती रहती है और मार्ग बदलने के कारण इसके रास्ते।